सभी को राम राम। PTI छियालीस सौ Grade Pay पे के रिगार्डिंग भाई एक सर्कुलर इशू किया गया है डायरेक्टर एलिमेंट्री एजुकेशन द्वारा। तो ये मामला की है भैया, उन्नीस सौ छियासी से केस चल रहा है, मामला छिहत्तर से है, पे स्केल का मैटर है। और आज के दिन के जब भाषा में समझे तो बयालीस सौ Grade Pay पे बैठे हैं PTI, और मुद्दा यो है भाई छियालीस सौ दिया जाए, जो और मास्टर ग्रेड दिया जा रहा है इनको भी दिया जाए। और कोर्ट से केस जीता भी जा चुका है, लेकिन सारी कहानी घूम चुकी है भाई, यो नहीं मिलेगा, ये सिर्फ Petitioner को ही मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इस सर्कुलर की। हालांकि बुरी खबर है, सब बाट देखें थे अब छियालीस सौ मिलेगी, इतना एरियर बनेगा, इतना नहीं बनेगा, कुछ नहीं बनता भाई। ये डायरेक्टर एलिमेंट्री एजुकेशन ने लिखा है भाई, district elementary education officer Ambala, Yamunanagar and Panchkula, क्योंकि इसमें ज़्यादातर Petitioner जो है ना अम्बाला ज़िले के हैं, और जो यमुनानगर ज़िला है वो भी अम्बाला में से निकला है, जो कि उन्नीस सौ नवासी में अलग हुआ था वो, और पंचकूला भी अलग से शहर से ज़िला बनाया था। तो मेन तो बात ये सारे अम्बाला, अम्बाला डिस्ट्रिक्ट के हैं, और उनका जी के बूढ़े सियाने हैं ना, वो भाई कमा के छोड़ गए। अब ये जो थे हमारे बड़े बुजुर्ग, इनने केस कराया था और इसका फ़ायदा इनने होगा। तो ये लेटर आया भाई इक्कीस बारह दो हज़ार बाईस को। सब्जेक्ट है सी ओ सी पी यानी कंटेम्प्ट पिटीशन दो हज़ार पैंतालीस ऑफ दो हज़ार तेरह ओम प्रकाश के नाम वाली, और दो हज़ार चौरानवे ऑफ दो हज़ार तेरह मदन मोहन के नाम वाली। दो कंटेम्प्ट पिटीशन थी, इनमें जो है इन पर जुर्माना भी लगा दिया था, और नौ तारीख नौ जनवरी से पहले इनको कुछ न कुछ सबमिट करना था। अब ये उस इस लेटर को कर देंगे। तो थोड़ी सी बात कर लेते हैं पूरी जो मामला की है। It is to inform you that the, under the scheme known N NDSI, National Discipline Scheme Instructor थे वे पहले, ये सेंटर की स्कीम थी। उन्नीस सौ बहत्तर में जो है ना छियासठ में haryana बन गया, तो उन्नीस सौ बहत्तर में haryana को जो इनका एडमिनिस्ट्रेटिव यानी प्रशासनिक कंट्रोल मिल गया एन डी एस आई का, जो उसमें कर रहे थे वो भी haryana में आ गए, जो वर्किंग थे N F C national fitness corps के तहत जो पी टी आईज बोले जाते थे वे सारे haryana में आ गए। It is submitted that the matter regarding the absorption of in Haryana state service granting them Haryana state pay scale was further considered. भी जब वो यहाँ आ गए तो haryana वाला पे स्केल भी दिया जाना था। In pursuance of government of India scheme with condition to protect their, लेकिन उनकी जो है ना जो पे उनको मिल रही थी वो उनको प्रोटेक्ट करनी थी जब उनका एब्जॉर्ब किया जाए, यानी haryana में जब उनको शामिल किया जाए। And to grant pay scale एक सात उन्नीस सौ छिहत्तर से जो देना था उसमें उनकी जो है ना पे प्रोटेक्शन उनको सेंटर की स्कीम के तहत दी गई थी। मामला था उन पीटीआई का जो पीटीआई एनएफसी के तहत थे कार्यरत, ठीक है। अब पीटीआईज दो ब्रैकेट में लिख भी दिया NFC who were absorbed in the state service, एक सात छिहत्तर नब्बे स्टेट में आगे, अगेन ऑप्टेड एंड एक्सेप्टेड, और उन्होंने स्वीकार कर लिया revise pay scale and therefore they were fixed, इसलिए उनकी जो है ना एक चार उन्नीस सौ उनासी को पे फिक्स की गई एंड एक एक छियासी को in the revise scale of state PTI, लेकिन उनकी पे प्रोटेक्शन उनको मिली हुई थी, इसलिए उनकी पे यह बन गई भाई छिहत्तर में तो बन गई दो सौ बीस से चार सौ और उनासी में पाँच सौ पच्चीस से एक हज़ार पचास और छियासी में चौदह से से छब्बीस सौ का। और ये यो डीपिया का, डीपिया का अलग दे टेबल सामने स्क्रीन पर ये इनका दे दिया गया। अब क्या मामला आता है, सीन यहाँ से शुरू होता है। For the above pay scale the petitioner filed C W P, जो ये Petitioner है ना लगभग डेढ़ सौ के करीब, इनकी लिस्ट भी दिखाऊंगा, इन्होंने रिट पिटीशन लगाई हुई दो हज़ार इकहत्तर उन्नीस सौ छियासी में ओम प्रकाश एंड अदर्स के नाम से। चौरासी Petitioner इस केस में थे, जो कि डिसाइड हुई बारह बारह दो हज़ार सात में। एंड सी डब्ल्यू पी बारह जीरो बारह सौ इक्यानवे लगाई और उन्नीस सौ नब्बे साल था उन्नीस सौ नब्बे मदन मोहन एंड अदर्स के नाम से, इसमें थे वे छप्पन Petitioner। टोटल जो है ना ये एक सौ चालीस Petitioner भाई इसमें हो गए, चौरासी और छप्पन। डिसिया भी बारह बारह दो हज़ार सौ सात ने डिसाइड होगी एक साथ। और इसमें जो है ना इनको हक दे दिया गया कि भाई जो उन पीटीआई का ग्रेड है ना एनएफसी वाला का, वो इन पीटीआई को भी हरियाणा वालों को भी दिया जाए। मैटर यो है, हालांकि पुराना मैटर है, कोई थोड़ा बहुत फर्क रह जा तो कमेंट में बताइए भाई, कोई क्लियर हो तो। और एक किसी के पास ये दो हज़ार सात का फैसला और डबल बेंच का फैसला हो तो वो भी सेंड करना भाई, चौहत्तर जीरो चालीस सोलह दो सौ व्हाट्सएप पे। Now in these matter the petitioner are to be granted pay scale equal to N F S, तो जो ये Petitioner है इनको उस पे स्केल के इक्वल दिया जाना है भाई। You are requested to send the calculation sheet, इसलिए आपको जो है ये रिक्वेस्ट की जाती है कि आप कैलकुलेशन शीट बनाओ और शीट ऑफ एस्टिमेटेड एक्सपेंडिचर भी इसमें अनुमानित कितना खर्चा होगा इनको एरियर देने में, after verification of the section officer, जो एसओ है उसकी वेरिफिकेशन करवाने के बाद ऑफ your office उससे करवानी है with within two days positive, और दो दिन के अंदर यह इनको देनी है, क्योंकि contempt petition in these matters are listed for नौ एक दो हज़ार तेईस, क्योंकि जो कंटेम्प्ट पिटीशन है वह नौ तारीख को लिस्टेड है। Copies of the above C W P and court cases are under enclosed. Joint director का ऑर्डर हो गया है भाई यो। और इसमें जो है ना इन डिस्ट्रिक्ट को ये बताना है अभी इन पीटीआई को जब हम छिहत्तर से Grade Pay देना शुरू करेंगे 140 आदमियों को, तो आज तक का कितना एरियर बनेगा और उसमें सरकार के ऊपर कितना खर्च पड़ेगा और हमें इनको कितने अमाउंट पे करनी पड़ेगी। कुल मिलाकर मैटर ये हो तो यह तो हुआ भाई एल पी एक सौ तिरासी, इसमें जो है ना स्टेट रेस्पोंडेंट था, लेकिन यहाँ पे Petitioner है क्योंकि ये एल पी ए में चले गए थे, फिर सुप्रीम कोर्ट चले गए थे, इसीलिए केस लटक रहा था। और डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन है, इसमें देखो Petitioner नंबर एक ओम प्रकाश से, फिर जगमाल, बरखाराम, इसी प्रकार से जो है ना ये चौरासी कैंडिडेट की लिस्ट है और ये अम्बाला के हैं सारे। अब कुछ स्कूल इनमें से यमुनानगर में चले गए होंगे और कुछ पंचकुला में चले गए होंगे, बाकी और हरियाणा का कोई Petitioner इसमें है नहीं, सिर्फ इस डिस्ट्रिक्ट के हैं। यह स्क्रीन पे लिस्ट चल रही है और इसमें हम देख भी सकें सारी बात भाई की है। इसमें टोटल जो है ना चौरासी, आखिरी सुल्तान सिंह है डिस्ट्रिक्ट अम्बाला का, भी चौरासी Petitioner को तो इनको फिलहाल लाभ मिलेगा। और दूसरी जो सी डब्ल्यू पी है वह देख ले, उसमें पहला नाम मदन मोहन है, वो भी सारे अम्बाला के इन डिस्ट्रिक्टों के हैं। इसमें भी लगभग ये देख सकते हैं हम एक सौ पंद्रह, दो, दो सौ बाईस नंबर, ये इनके नंबर चल रहे हैं। Petitioner की बात कर रहे हैं हम। इसमें जो है ना लगभग लगभग चौवालीस Petitioner, इसमें चौवालीस नहीं भी और आगे भी चल पड़ी है, चौवन पचपन छप्पन है भाई, आखिरी मदन लाल है। तो कुल मिलाकर चौरासी और छप्पन इन कैंडिडेट को फिलहाल Grade Pay छियालीस सौ का लाभ मिलेगा, लेकिन ये सारे रिटायर हो रहे हैं तो इनका क्या होगा, जब उन्नीस सौ छिहत्तर से इनका दोबारा से पे फिक्स होती चली जाएगी और जितना साल दर साल इनका एरियर बनता चला जाएगा इन 140 आदमियों का, इनको एरियर मिलेगा उसका। फिलहाल तक कोई मेरे ख्याल छियालीस सौ मिला है, क्योंकि ये सारे जो कैंडिडेट हैं ये पुराने कैंडिडेट हैं, यानी कि लगभग छियासी नब्बे में लग गए और हैं और मेरे ख्याल में तकरीबन ही रिटायर्ड हो रहे होंगे पर्सन हमारे सारे अपने बड़े बुजुर्ग हैं। लेकिन इसमें एक पॉइंट अब है, अब जो नए PTI हैं भाई इनको दोबारा से लिटिगेशन में जाना होगा, इससे काम चलेगा नहीं, क्योंकि ये केस सिर्फ now in these matter the Petitioner लिख दिया इन्होंने। अब ये सिर्फ इन Petitioner को जो ये नाम दे दिए ना 140, सिर्फ इनको लाभ मिलेगा। बाकी जो PTI हैं जो आज वर्किंग है या थे या उस टाइम भी थे लेकिन वो Petitioner नहीं बने, उनको फिलहाल कोई लाभ नहीं मिलेगा। हाँ, निकट भविष्य में अगर वो फिर से कोर्ट में जाते हैं और कोर्ट इस फैसले को जनरलाइज कर देता है तो उसका लाभ सबको मिल सकता है। बाकी भाई किसी के पास ये फैसले हो ना इसके रिगार्डिंग तो चौहत्तर जीरो चालीस सोलह दो सौ व्हाट्सएप पर सेंड करना भाई। और बात अच्छी लगी हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करियो, लाइक करियो, शेयर करियो। धन्यवाद।